सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। तो दोस्तों आज जो आप देख रहे हो हमारे पास है एक अकाउंट, आप देख सकते हो आर ओ एच आई। इसी में देख लीजिए दोस्तों आप कितना सारा गैप है, आर के बाद भी कितना गैप है, ओ के बाद भी कितना गैप है, एच के बाद भी कितना गैप है। तो इस हिसाब से दोस्तों आप देख सकते हो इसकी जो identity है वो तो कन्फर्म हो ही नहीं सकती, ठीक है ना। और दोस्तों इस अकाउंट पर confirm your identity वाला ही ऑप्शन आया हुआ था, ठीक है। इस अकाउंट पर फिलहाल ऑप्शन चेंज हो चुका है। कैसे हुआ था ये मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप देख लीजिए कि इस पे ऑप्शन चेंज हुआ भी है या नहीं हुआ। तो सबसे पहले आप देख लीजिए दोस्तों, ये नाम है, ये प्रोफाइल पिक्चर है, सितंबर 24 2022 को एक आईडी, मतलब जो ये आईडी थी वो लॉक हुई थी, मतलब पिछले साल सितंबर की 24 तारीख को। और मैं जैसे यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमें जो है get a code by email वाला जो ऑप्शन है वो इस अकाउंट पर मिल चुका है। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो जो हमारे अकाउंट की ईमेल है वो यहाँ पर शो हो चुकी है। और अगर हम सी अदर ऑप्शन पे जाते हैं तो फिलहाल हमें एक ही ऑप्शन मिला है जो कि है get a code by email का, मतलब एक ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल चुका है अपने अकाउंट को अनलॉक करवाने के लिए। तो दोस्तों इसके थ्रू जो है अकाउंट आसानी से अनलॉक हो जाएगा, बट confirm your identity से ये अकाउंट जो है लॉक ही पड़ा रहता, कभी भी अनलॉक नहीं हो सकता था। बट इस पर ईमेल चेंज हो चुकी है, ईमेल के थ्रू वो जो है अपना कोड मंगाकर इस अकाउंट को जो है अनलॉक कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लो, ताकि दोस्तों आपको फ्यूचर में भी हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और दोस्तों जिसे अपने अकाउंट की बिल्कुल एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ पता है, सही डेट ऑफ बर्थ पता है, वो हमसे कॉन्टैक्ट कर सकता है। जो भी प्रोसेस होगा अनलॉक का वो आपको बताया जाएगा, अगर आपको ठीक लगे तो करवा लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक मिल जाएगा, लिंक के थ्रू ही जाना और फॉलो करना और मैसेज करना। पहले फॉलो करना फिर मैसेज करना, तभी आपका मैसेज मुझे शो होगा। तो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, सर्च करके जाओगे तो फेक अकाउंट पर चले जाओगे। रियल जो आईडी है मेरी डिस्क्रिप्शन में ही उसका लिंक है, जाओ फॉलो करो और मैसेज करो। तो दोस्तों मैंने आपको दिखा दिया है कि कैसे इस पर जो है ईमेल वाला मतलब मतलब ईमेल वाला ऑप्शन आ चुका है। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे जो है हमने इस पर जीमेल वाला ऑप्शन लेकर के आए। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक तो कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए बिना टाइम इसको अपनी वीडियो भी स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस मैं जो है यहाँ से वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ और यहाँ से वीडियो का एक एक पार्ट आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, हो सके तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना ताकि आपको भी पता चल सके कैसे जो है ट्रिक अप्लाई करनी है और कैसे जो अपने अकाउंट को अनलॉक करना है। क्योंकि दोस्तों जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया वो जो है इसी ट्रिक की वजह से जो हो पाया था। और हमारे जो है टोटल यहाँ पर दो स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ, तो कैसे आपको क्या कुछ करना है ये मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो देखना अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक किया करो, ताकि दोस्तों इससे हम हमें भी मोटिवेशन मिले और आपको भी जो है ऐसी ऐसी वीडियोस देखने को मिलता रहे। और दोस्तों यहाँ पर आपको सोल्यूशन मिलता है, कंफ्यूजन नहीं। तो दोस्तों चलिए अब बिना टाइम के अपनी वीडियो भी स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपको आना दोस्तों अपने मोबाइल के गूगल पर, यहाँ पर आपको सर्च करना है Facebook हेल्प सेंटर।
और दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर Facebook हेल्प सेंटर सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से जो इंटरफेस है वो आता है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस होगा। और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको सर्च करना है code option locked. जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करके इसे सर्च करोगे तो आपके सामने भाई आ जाएगा यहाँ पर थर्ड नंबर पर, जो मैंने आपको पहले भी बताया था एक बार, आपको जो इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर अपनी जो प्रॉब्लम है वो डिस्क्राइब करनी है इधर, ठीक है। नो पे क्लिक करना है और द सोल्यूशन डजेंट वर्क. और दोस्तों यहाँ पर आपको जो अपनी प्रॉब्लम है वो डिस्क्राइब करनी है, ठीक है। वो मैंने आपको बताया हुआ है कैसे डिस्क्राइब करनी है दोस्तों, आपको मतलब कंप्लीट यहाँ पे बताना है कौन सा ऑप्शन आया हुआ है, कब से आया हुआ है, लॉक होने की डेट क्या है, ठीक है। सब कुछ बताना है कि भाई कौन सा ऑप्शन चाहिए, कौन सा ऑप्शन नहीं चाहिए, code option चाहिए, जो भी है मतलब आपको डिस्क्राइब करना है कम से कम वर्ड में। और ठीक है दोस्तों, अपनी जो मतलब सारी प्रॉब्लम है वो अच्छे तरीके से जो है डिस्क्राइब करनी है और उसे कॉपी कर लेना आप, ठीक है। मतलब फिर वरना फिर आपको दोबारा से नोट करना पड़ेगा, उसी को आप कॉपी कर लेना, वो आगे आपका काम आने वाला है। वो कहाँ पे काम आने वाला है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो हम जैसे यहाँ पर बैक जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर थ्री लाइन्स पर आपको नोट में क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलने वाला है पॉलिसीज एंड रिपोर्टिंग का एक ऑप्शन। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे ना तो report of problem with Facebook दोबारा से आ जाएगा। और यहाँ पर आना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलने वाला है गिव फीडबैक अबाउट इट, आपको नॉर्मली इस पर टैप करना है। जैसे आप इस पर टैप करोगे भाई यहाँ पर आ जाएगा was this helpful yes और नो। नो वाले पे क्लिक करना है, द सोल्यूशन डजेंट वर्क पे क्लिक करना है। और इस ऑप्शनल वाले ऑप्शन पे दोस्तों आपको जो है, जो आप अभी पहले मतलब कॉपी करके पेस्ट किया था ना, जो आपने जो मैंने आपसे कहा था कि कॉपी कर लेना, वही दोस्तों आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। वही आपको यहाँ पर पेस्ट करना है और यहाँ से भी जो है सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे भी जो है यहाँ से सबमिट कर देना है। तो दोस्तों दो स्टेप हमारे मतलब अभी एक ही स्टेप हुआ है, दो स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ। तो हमारा जो एक यहाँ पर ये हो चुका है। अब दोस्तों आपको बैक जाना है, यहीं से जब आप इसे क्लिक कर लोगे तो दोस्तों बाद में जो है आपको ये दोनों के दोनों भी जो है यहाँ से जो है सबमिट करने हैं, ठीक है। ये एक ही स्टेप है दोस्तों, एक दो तीन जो है ये एक ही स्टेप में आएंगे, वो स्टेप अलग है। यहाँ पर दोस्तों आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे जाना है, नो पे जाना है, द सोल्यूशन डजेंट वर्क, और वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करना है। ऐसे ही दोस्तों ये है feedback for the help centre, इस पर भी दोस्तों आपको क्लिक करना है और जो है मतलब आपके आईडी क्रोम में लॉगिन होनी चाहिए, ठीक है, तभी जो ये वाला जो लिंक है वो ओपन होगा। आपकी लोग Facebook क्रोम में लॉगिन होनी चाहिए, तभी आपके सामने जो ये लिंक है वो ओपन होगा, अदरवाइज ये लिंक ओपन नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आपने जो कॉपी किया था वो जो है वहाँ पर भी पेस्ट करना है और सबमिट कर देना। मतलब चारों जगह जो है होने वाला एक ही प्रोसेस है, बट जो मतलब स्टेप है वो अलग-अलग हो जाएंगे। ये थी ट्रिक दोस्तों जो मैंने अप्लाई किया था। और भाई इसमें जो है मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं पता भाई कितना लगा था, क्योंकि मैं जो है बीच में बहुत ज़्यादा बिजी भी था और जो है मतलब मैंने रिक्वेस्ट करके छोड़ दी थी, मुझे ध्यान नहीं है मैंने कब की थी, कौन से अकाउंट की, ठीक है। ये तो मैंने कॉपी पे नोट किया हुआ था कौन से कौन से अकाउंट की रिक्वेस्ट की हुई है, तो मैंने लॉगिन करके देखा तो जो है मेरे सामने अकाउंट आया और उस पर जो है ऑप्शन चेंज हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।